अब हम पढ़ते हैं कक्षा सातवीं एनसीईआरटी ग्यारहवा पाद जंतु और पादप में परिवहन। तो शुरू करते हैं पढ़ना। आप जानते हैं कि सभी जीवों को जीवित रहने के लिए भोजन, जल और ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। सभी जीवों को जीवित रहने के लिए मतलब जीने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है, भोजन, जल और ऑक्सीजन की। उन्हें इस, इन सभी पदार्थों को शरीर के विभिन्न अंगों तक पहुंचाना होता है। साथ ही जंतुओं को उन भागों में उत्पन्न अपस्थित अपशिष्ट पदार्थों का परिवहन उस स्थान तक करना होता है जहां से उन्हें बाहर निकाला जा सके। क्या आप जानते हैं यह सब कैसे संभव होता है? चित्र ग्यारह पॉइंट एक को देखिए। ये है चित्र ग्यारह पॉइंट एक। ये परिसंचरण तंत्र का ये चित्र है। फिर आगे पढ़ते हैं। क्या आपको हृदय और रक्त वाहिनिकाएं दिख रही हैं? बताइए, क्या आपको हृदय और रक्त वाहिनिकाएं दिख रही हैं? इस चित्र में देखकर बताइए। फिर आगे पढ़ते हैं। हृदय और रक्त वाहिनिकाएं संयुक्त रूप से हमारे शरीर का परिसंचरण तंत्र बनाती हैं। इस अध्याय में हम पादप और जंतुओं में पदार्थों के परिवहन के बारे में अध्ययन करेंगे। ग्यारह पॉइंट एक परिसंचरण तंत्र। परिसंचरण तंत्र क्या होता है? परिसंचरण तंत्र इस चित्र, इस डायग्राम को कहते हैं, जो सी हमारा जो जो कि हमारे शरीर का भाग है, जो कि हमारा शरीर ही है। रक्त जब हमारे, जब आपके, सॉरी, जब आपके शरीर का कोई भाग कट जाता है तो क्या होता है? रक्त या रुधिर बहन, बाहर बहने लगता है। जब हमारा किस प्रकार से चोट लग जाती है या फिर गिर जाते हैं तो उसमें से खून निकलने लग जाता है तो क्या होता है? रक्त बाहर निकल जाता है। लेकिन रक्त है क्या? अब ये क्वेश्चन आया, रक्त क्या है, खून क्या है? मतलब कि रक्त वह तरल पदार्थ है या द्रव है जो रक्त वाहिनिकाओं में प्रवाहित होता है। यह पाचित भोजन को क्षुद्रांत छोटी आंत से शरीर के अन्य भागों तक ले जाता है और फेफड़ों से ऑक्सीजन को भी रक्त ही शरीर की कोशिकाओं तक ले जाता है। रक्त शरीर में से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के लिए उनका परिवहन भी करता है। रक्त विभिन्न पदार्थों को किस प्रकार ले जाता है? रक्त एक तरल सा, रक्त मतलब कि खून एक तरल पदार्थ है जिसे प्लाज्मा कहते हैं। इसमें विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं निलंबित रहती हैं। अब इस डायग्राम में बताया गया है, ये परिसंचरण तंत्र का एक डायग्राम है। चित्र ग्यारह पॉइंट एक में दिखाया गया है। ये देखिए, अब पढ़ते हैं।
चित्र में धमनियां लाल रंग में तथा शिराएँ नीले रंग में दिखाई गई हैं, ये दिखाई गई है ना। ये परिसंचरण तंत्र में धमनियां हैं जो वे लाल रंग में है और जो शिराएँ हैं वे नीले रंग में दिखाई दे रही हैं। आगे हम इसके अगला पार्ट में बताएँगे कि धमनी और शिराएँ में क्या अंतर होता है, वो क्या होती है। रक्त का रंग लाल क्यों होता है, ये आपको इस पेज पर मिल जाएगा। रक्त में एक प्रकार की कोशिका होती है जिन्हें लाल रक्त कोशिकाएँ आरबीसी मतलब कि रेड ब्लड सेल्स होती हैं, जिन्हें हम इंग्लिश में RBC red blood cells कहते हैं, जिनमें एक लाल वर्णक होता है जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। रक्त का रंग लाल किस लिए होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने साथ संयुक्त करके शरीर के सभी अंगों में तथा अंत सभी कोशिकाओं तक परिवहन करता है। हीमोग्लोबिन की कमी होने पर शरीर की सभी कोशिकाओं को कुशलतापूर्वक ऑक्सीजन प्रदान करना कठिन हो जाता है। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण रक्त का रंग लाल होता है। रक्त में अन्य प्रकार की कोशिकाएँ भी होती है जिन्हें हम श्वेत मतलब सफ़ेद रक्त कोशिकाएँ डब्लू डब्ल्यू बी सी कहते हैं, मतलब वाइट ब्लड सेल्स। ये कोशिकाएँ उन रोगाणुओं को नष्ट करती हैं जो हमारे शरीर में प्रवेश करती हैं। Thanks for watching this video.